Hello student, तो आज हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं उसका नाम है deviation. ठीक है, पिछली वीडियो में हमने अपने लिमिट पढ़ा था, टॉलरेंस के बारे में पढ़ा था। ठीक है, तो आज इस वीडियो में हम deviation के बारे में पढ़ेंगे, कितने टाइप्स के deviation होते हैं और उसके न्यूमेरिकल्स कैसे होते हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो बने रहिए मेरे वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। ठीक है, बिना टाइम गवाए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो पहले हम देख लेते हैं जो स्टूडेंट नोट्स बनाते हैं उनके लिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे पहले हम इसकी डेफिनेशन देखते हैं। ठीक है, deviation होता क्या है। किसी कंपोनेंट का बेसिक साइज कितना कम या ज़्यादा है, वह क्या कहलाता है, वह deviation कहलाता है। ठीक है, मेनली deviation हमारे दो टाइप के होते हैं यहाँ पे। ठीक है, लोअर deviation, ठीक है, और हमारा अपर deviation. ठीक है, दो टाइप के deviation होते हैं। थोड़ा क्लियर करते हैं आपको एक न्यूमेरिकल के थ्रू। ठीक, मान लेते हैं हमारे किसी कंपोनेंट का बेसिक साइज कितना दे रखा है, हमारा 20 दे रखा है। ठीक है, ओके। अब इसमें हम देख लेते हैं कि जो इसकी अपर लिमिट दे रखी है वो कितना दे रखा है, 20.5 मान लेते हैं हम। ओके, और जो लोअर लिमिट दे रखी है वो कितना दे रखा है हमारा, तो उसको हम मान लेते हैं कितना, 90.7 मान लेते हैं। ठीक है, अब हमारा इसमें अपर deviation और लोअर deviation कितना होगा उसके बारे में हम देख लेते हैं। अब इसमें अपर deviation बेसिक साइज कितना दे रखा है, 20 दे रखा है, तो इसमें कितना ही एक्स्ट्रा आ रहा है, कितना ज़्यादा आ रहा है, 0.5, क्या है, प्लस का है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, अपर deviation. अपर deviation.
ठीक है। अब इसी तरह अगर हम इसमें देखें तो इसमें हमारा बेसिक साइज से कितना कम हो रहा है, ये माइनस का 0.3, ये हमारा क्या क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा लोअर deviation हो जाएगा, लोअर deviation. ठीक है, ये हमारी क्या है, अपर लिमिट है, अपर लिमिट है, और ये हमारी लोअर लिमिट है। ठीक, तो इस तरह से I hope आपको क्लियर हो गया हो। अब हम deviation के कुछ टाइप्स के बारे में जान लेते हैं, जैसे कि fundamental deviation, average deviation के बारे में। ठीक है, तो इसको रफ करके एक न्यूमेरिकल देते हैं, यहाँ पे न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं कैसे एग्जाम में आपके न्यूमेरिकल आते हैं। तो पहले इसको रफ कर देते हैं। रेंज डायग्राम से deviation को हम समझते हैं यहाँ पे। ठीक, ये हमारा कोई बेसिक साइज है, ओके, ये हमारा क्या हो जाएगा, बेसिक साइज हो जाएगा। ठीक, बेसिक साइज में हमारा ये हमारा कोई रेंज दे रखी है, किसी शाफ्ट की दे रखी होगी। ठीक है, तो अभी हमारे इसमें क्या हो जाएगा, ये हमारा अपर लिमिट कहलाएगा। ठीक है, ये क्या कहलाएगा, हमारा लोअर लिमिट कहलाएगा। ठीक है, इसी तरह तभी हमने इसकी पिछली वीडियो में अपने पढ़ा था। ठीक है, अब हमारे इसमें अपर deviation क्या हो जाएगा, तो बेसिक साइज से अपर लिमिट तक हमारा क्या कहला जाएगा, ये हमारा हो जाएगा अपर deviation. ठीक है, अब बेसिक साइज से लोअर लिमिट तक हमारा क्या कहलाएगा, लोअर deviation. ये तो बात होगी हमारा बेसिक साइज से जब ऊपर हमारी रेंज रहती है। ठीक, अब हमारा बेसिक साइज के अगर दोनों तरफ हो तब हमारा कैसे होगा वो भी देख लेते हैं। ये हमारा बेसिक साइज हो जाएगा। ठीक है, कंपोनेंट की रेंज हम ले लेते हैं, दोनों तरफ ले लेते हैं यहाँ पे, तो हमारे इसकी लिमिट क्या हो जाएगी, यहाँ पे हो जाएगी, ये हो जाएगी अपर लिमिट। ओके, ये हमारी क्या हो जाएगी, लोअर लिमिट हो जाएगी। ठीक, अब हमारे इसमें deviation क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा अपर deviation और ये हो जाएगा हमारा lower deviation. Okay, basic size से लेते हैं हम यहाँ पे, ये बात आपको ध्यान रखनी होगी। अब इसी तरह अब हमने ऊपर देख लिया कंपोनेंट की रेंज को, नीचे दोनों साइड देख लिया कंपोनेंट की रेंज को। अगर कंपोनेंट की रेंज हमारे बेसिक साइज से नीचे होगा तब हमारा कैसे हो जाएगा, तो वो भी देख लेते हैं। मान बना लेते हैं पहले बेसिक साइज, जल्दी से ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारा हो जाएगा बेसिक साइज हो गया, कंपोनेंट की रेंज हम ले लेते हैं, मान लेते हैं ये है हमारी कंपोनेंट की रेंज। I hope आपको कैमरे में दिख रहा हो सही से। ठीक है, थोड़ा इसको या तो ऊपर बना लेते हैं, अगर देखने में कोई प्रॉब्लम होगी तो इसको थोड़ा हम ऊपर बना लेते हैं, यहाँ बना लेते हैं। ठीक, यहाँ पे बना लेते हैं। ये हमारा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, बेसिक साइज हो जाएगा, ठीक है, कंपोनेंट बना लेते हैं, ये बना लेते हैं कंपोनेंट की रेंज, ठीक है। अब इसमें हमारा, ठीक है, इसमें हमारा लिमिट होगा वो क्या हो जाएगा, अपर लिमिट, ओके, ये क्या हो जाएगी हमारी लोअर लिमिट हो जाएगी, लोअर लिमिट हो जाएगा। अब जो हमारे इसमें deviation होगा वो किस तरह से बनेगा, ये जो होगा हमारा, ये क्या कहलाएगा हमारा अपर deviation हो जाएगा, लोअर deviation क्या कहलाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा लोअर deviation हो जाएगा, ठीक है। तो ये तीन डायग्राम जो आपकी घटना हो सकती है उस तरह से ये डायग्राम में बना गए कि तीन डायग्राम ही आपके deviation को दिखा सकते हैं, लोअर deviation और अपर deviation. या तो आपका कंपोनेंट की रेंज ऊपर रह सकती है, या तो कंपोनेंट की रेंज हमारे डायग्राम के दोनों तरफ रह सकती है, बेसिक साइज के दोनों तरफ रह सकती है, या तो हमारे बेसिक साइज के नीचे रह सकती है, ठीक। अब एक न्यूमेरिकल के थ्रू हम देख लेते हैं, क्लियर कर लेते हैं कि deviation के सवाल कैसे आते हैं आपके एग्जाम में। उससे पहले हम इसको रफ कर देते हैं, ठीक है। जैसे हमारा एक क्वेश्चन ले लेते हैं, किसी शाफ्ट का हम डाया मान लेते हैं जो हमारा दिया हुआ है 20 दिया हुआ है, ठीक है, -0.1 दिया हुआ है, -0.3 दिया हुआ है mm, ठीक है। तो अब हम इस वीडियो में हमको क्या निकालना है, क्या क्या वैल्यू निकालनी है वो पहले देख लेते हैं हम, ठीक है। इसमें हमको निकालना है सबसे पहली चीज upper limit, okay. Now next निकालना है इसमें लोअर लिमिट, उसके बाद हमको निकालना है अपर deviation, उसके बाद हमको निकालना है लोअर deviation, ठीक है। फिर हमको क्या निकालना है, टॉलरेंस। तो इतनी चीजें हमको इस न्यूमेरिकल से फाइंड आउट करनी है, ठीक। तो पहले हम क्या निकालते हैं, अपर लिमिट निकाल लेते हैं, किसकी, शाफ्ट के डाया की या फाई की मान लेते हैं, ठीक है। तो अपर लिमिट हम फाइंड करते हैं, अपर लिमिट, ठीक, किसकी, फाई की, क्या हो जाएगी हमारी 20, सबसे कम माइनस की वैल्यू किसमें दे रखी है 0.1, यानी यही हो जाएगी हमारी, इसमें रखेंगे अपर लिमिट में माइनस का 0.1, आंसर क्या हो जाएगा इसका 24.9 क्या mm, ओके। अब हम लोअर लिमिट ज्ञात कर लेते हैं इसकी, लोअर लिमिट फाइंड कर लेते हैं इसकी। तो लोअर लिमिट क्या हो जाएगी इसकी, क्या ले लेंगे हम, बेसिक साइज कितना दे रखा है 20, उसके बाद लोअर लिमिट की कितना दे रखा होगा हमारा यहाँ पे 0.3, सॉरी माइनस का 0.3 हो जाएगा। तो इसका क्या आ जाएगा हमारा सॉरी यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे थोड़ा गलत हो गया, यहाँ पे हो जाएगा हमारा 19 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा 19.7, ठीक है, क्या हो जाएगा mm। ओके, अब हमको क्या ज्ञात करना है, ये दोनों वैल्यू हमको फाइंड आउट हो गई, हमको अब क्या निकालना है, अपर deviation, ठीक है। तो अपर deviation में हमारा सबसे जो कम माइनस की वैल्यू होगी कितनी दे रखी है, 0.1। सिंपल सा है हमारे यहाँ पे लिख लेंगे, क्या हो जाएगी माइनस का 0.1 क्या हो जाएगा हमारी अपर deviation. इसी तरह हमारा लोअर deviation क्या हो जाएगा, लोअर deviation कितने हो जाएगा हमारा माइनस का 0. सॉरी माइनस का होगा, माइनस का 0.3 mm, ठीक है। हमारा क्या क्या निकल गया, अपर लिमिट निकल गया, लोअर लिमिट निकल गया, अपर deviation निकल गया, लोअर deviation निकल गया। अब हमको क्या करना है, टॉलरेंस। तो टॉलरेंस का फॉर्मूला क्या था हमारा, upper limit minus lower limit या अपर लिमिट का डिफरेंस लोअर लिमिट, ठीक है। टॉलरेंस डिफरेंस बिटवीन किसके में होता है, अपर लिमिट और लोअर लिमिट के बीच में, ठीक है। तो अपर लिमिट की वैल्यू कितनी निकाली थी हमने, 19.9, 19.9 माइनस लोअर लिमिट कितना दे रखा है हमारे यहाँ पे 19.7। आंसर क्या आ जाएगा हमारे इसमें 0.2 mm, ठीक है, ये हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। तो जैसा कि हमने यहाँ पे इसको न्यूमेरिकल को सॉल्व कर दिया, इसके सारे पार्ट बहुत ही आसानी तरीके से, ठीक है। तो अब हम deviation के बारे में था ये न्यूमेरिकल, अब हम जानते हैं fundamental deviation क्या होता है। ये भी आपके एग्जाम में काफी बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो पहले इसको हम रफ कर देते हैं। इस वीडियो में हम जान लेते हैं पहले fundamental deviation की डेफिनेशन के बारे में, ओके, ठीक है। तो इसमें हम जान लेते हैं fundamental deviation की डेफिनेशन के बारे में हम जान लेते हैं पहले क्या होती है डेफिनेशन इसकी। हाँ, अपर deviation तथा लोअर deviation में जो बेसिक साइज के सबसे निकट होगा, करीब होगा, वो हमारा क्या कहलाएगा, fundamental deviation कहलाएगा। ठीक है, तो बात हो गई है इसकी डेफिनेशन के बारे में। अब हम एक एग्जांपल के थ्रू आपको समझाते हैं इसको। ठीक है, तो जैसे कि हमारा एक इसमें हम रेंज ले लेते हैं, रेंज डायग्राम यहाँ पे हम ड्रॉ करते हैं। बेसिक साइज मान लेते हैं हमारा कि 25 mm दिया हुआ है इसका, ठीक है, और इसका जो हमारा अपर लिमिट दिया हुआ है कितना दिया हुआ है, 25.6 दिया हुआ है। लोअर लिमिट इसका कितना दिया हुआ है, 25.2 दिया हुआ है। ठीक है, अब हमारा इसमें जो अपर deviation होगा वो क्या हो जाएगा डायग्राम में, अपर deviation इसका क्या होगा डायग्राम में अगर देखें तो बेसिक साइज हमारा कितना है 25 है और अपर लिमिट कितना आ रहा है 25.6, तो अपर deviation हमारा इसका क्या हो जाएगा 0.6 mm, यही होगा। ठीक है, अब लोअर deviation इसका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा, ये क्या हो जाएगा हमारा अपर deviation. लोअर deviation क्या हो जाएगा इसका, लोअर deviation क्या हो जाएगा इसका, कितना आ रहा है 25, हमारा एक्स्ट्रा कितना है 0.2 0.2, या हम इसको इधर लिख दे तो 0.2 mm। तो दो वैल्यू मिल गई अपर deviation और लोअर deviation की। जैसा कि अभी हमने आपको इसकी डेफिनेशन बताया, क्या बताया, जो बेसिक साइज के निकट होगा सबसे करीब होगा, बेसिक साइज के जो करीब होगा, बेसिक साइज के करीब सबसे ज्यादा कौन है, 0.2 लोअर deviation, ये वाला पॉइंट, तो यही हमारा क्या हो जाएगा fundamental deviation, fundamental deviation. ठीक है, होपफुली आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया हो। ठीक है, अब deviation का एक अगला टाइप भी जो है, इसका जो अगला प्रकार है वो भी पढ़ लेते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, average deviation. ठीक है, उससे पहले हम इसको रफ कर देते हैं। ठीक है, average deviation की पहले हम डेफिनेशन जान लेते हैं। तो अपर deviation तथा लोअर deviation का एवरेज औसत क्या कहलाएगा हमारा, average deviation, average deviation कहलाएगा। ठीक है, तो हमारा जो इसका फॉर्मूला बनेगा वो क्या बन जाएगा हमारा average deviation का upper deviation plus lower deviation upon 2। ठीक है, तो अगर न्यूमेरिकल में हमारा average deviation के बारे में पूछता है तो हमको क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा, अपर deviation निकालना पड़ेगा, लोअर deviation निकालना पड़ेगा और दोनों को जोड़ के हमको 2 से डिवाइड कर देना है, तो हमको क्या मिल जाएगा हमारा average deviation. ठीक है, तो इस वीडियो में आज इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छी तरीके से समझ आ गई हो। और भी हमारी इंजीनियरिंग की एक हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है हमारे चैनल पे, आप उसमें जाके देख सकते हैं, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो आपके लिए पड़ी हुई है। तो शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए, और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर करें ताकि उनको भी इस वीडियो के जरिए हेल्प मिल सके।